हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूं अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी हो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, हम इस वीडियो में बात करेंगे गेल इंडिया लिमिटेड, जो कि जबरदस्त कंडीशन में है। अभी भी इसका टारगेट काफ़ी ऊपर का सेट किया हुआ है इवन काफ़ी सारी कंपनियों ने, और एट प्रेजेंट जो कंडीशन है वो काफ़ी बेटर है। इवन Buyback भी अभी इसने Buyback प्लस Dividend भी दिया था इवन, तो काफ़ी अच्छी situation है। बात करें गेल इंडिया लिमिटेड की। सो गाइस, इस जो अगर दस तारीख की बात करें, दस मार्च की बात करें तो एक सौ पचास रुपये नब्बे पैसे इसका बावन वीक हाई, जो सॉरी इसका हाई था। लो की बात करें एक सौ सैंतालीस रुपये दस रुपये दस पैसे इसका लो था। बावन वीक हाई की बात करें एक सौ सत्तावन रुपये पिचानवे पैसे इसका बावन वीक हाई। लो की बात करें तो पैंसठ रुपये इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करते हैं, ऑफकोर्स गाइस किसी टाइम पर ऑफकोर्स दो सौ रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था। एट प्रेजेंट आपको सिर्फ एक सौ अड़तालीस रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन मार्केट में मिल रहा है। सो गाइस, कंडीशन काफ़ी बेटर है। अगर इसके एनालिसिस को देखें तो ऑफकोर्स इसका जो जो कंडीशन है इसकी काफ़ी अच्छी है। इवन स्ट्रेंथ की बात करें तो काफ़ी सारी स्ट्रेंथ है। इवन जो कि return on equity improving since last two year and R O A improving since last two years, growth in net profit and with increasing profit margin quarter on quarter, growth in quarterly net profit with increasing profit margin year on year, company with low debt. So guys, काफी बड़ी चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है। Increasing revenue every quarter for the past two quarters, increasing profit every quarter for the past two quarters, annual net profit improving for last two years, company with zero promoter pledge, that is also good thing. And जो फॉरेन uh, इन्वेस्टर की जो होल्डिंग है वो इंक्रीज हुई है। Growth in operating profit with increase in operating margin year on year, new fifty-two weeks high, uh, strong momentum, price above short, medium and uh, long term moving averages. So weakness की बात करें तो तो इसमें जो म्यूचुअल फंड की जो होल्डिंग है वो डिक्रीज हुई है। Decline decline in quarterly net profit year on year, fall in quarterly revenue and net profit year on year. Opportunities की बात करें, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। Company with current T T M P ratio less than three years, five years, ten years. Broker upgraded recommendation और target price in past three months, uh, high recovery from fifty-two weeks low. Of course, R S I indicating price strength, uh, stock with a low P. So apart from that, अगर इसकी स्ट्रेंथ इसके थ्रेट की बात करें तो अभी तक कोई कंपनी पर थ्रेट नहीं है। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पर बाइंग हुई है, काफ़ी बड़ी बड़ी कैंडल यहाँ पर आपको नजर आ रही है। तो गाइज जब ये दिसंबर से लेके और अभी तक काफ़ी अच्छी खासी इसमें बाइंग हुई है। यहाँ पर बात करें ऑफ कोर्स इसने Dividend अनाउंस किया था, प्लस इसने Buyback भी अनाउंस किया था, जो कि मैंने एक वीडियो के थ्रू आप तक प्रॉपरली ये न्यूज़ पहुंचाई थी, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। सो गाइस, कंडीशन काफ़ी बेटर है और अभी भी इसका टारगेट ऊपर ही सेट कर रहे हैं। इवन वो टारगेट भी मैं बताऊंगा। प्लस इसके अगर हम इसके आ, जो एट प्रेजेंट जो होल्डिंग की बात करें तो छियासी परसेंट अभी जो सेंटिमेंट है उसको बाय करने का है, फोर्टीन परसेंट सेल करने का, होल्ड करने का जीरो है। तो गाइज अभी भी इसको बाय कर सकते हैं और एक सौ सत्तर रुपये के आसपास का इसका टारगेट सेट करके अभी चल सकते हैं मार्केट में। सो काफ़ी सारी इसमें अभी एट प्रेजेंट जो बाइंग इवन अभी एट प्रेजेंट देखने को मिल रही है। अगर बात करें इसके रेवेन्यू की तो गाइज इसका रेवेन्यू ऑफकोर्स इसमें डिक्लाइन यहाँ पर जो ईयर ऑन ईयर यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफ़ी इंक्रीमेंट यहाँ पर आपको दिख रहा है। इवन नेट प्रॉफिट की बात करें तो ऑफकोर्स नेट प्रॉफिट अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ऑफकोर्स काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट यहाँ पर दिख रहा है। अगर बात करें year on year, year on year भी अच्छा खासा इसने प्रॉफिट अर्न किया है। So guys earning per share की बात करें तो ऑफकोर्स इसमें क्वार्टरली भी काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट यहाँ पर मिला है। अगर बात करें ईयर ऑन ईयर की तो थोड़ा सा इसमें डिक्लाइन यहाँ पर आया है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो ऑफकोर्स इसमें शेयर होल्डिंग बावन परसेंट प्रोमोटर की होल्डिंग है। बात करें फॉरेन इन्वेस्टर की जो कि साढ़े पंद्रह परसेंट से भी ज़्यादा है। बात करें डोमेस्टिक की तो सवा अट्ठाईस परसेंट अभी भी होल्डिंग डोमेस्टिक इन्वेस्टर की है। अगर बात करें पब्लिक की तो चार परसेंट इसमें पब्लिक की अभी होल्डिंग है। सो गाइज अगर बात करें म्यूचुअल फंड की, ऑफकोर्स मैं ऊपर बता चुका हूँ कि म्यूचुअल फंड में यहाँ पर डिक्लाइन ऑफकोर्स जो परसेंटेज में डिक्लाइन आया है। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। सो गाइस इसके टारगेट को देख लेते हैं, प्लस जो काफ़ी सारी ऑफकोर्स जो कि एक न्यूज़ है जो कि कल ही चीज़ें क्लोज हुई हैं वो भी देख लेते हैं। सो सबसे पहले टारगेट पर चलते हैं। सो गाइस टारगेट पे चलें तो शेख खान ने इसका टारगेट रिवाइज करके एक सौ पचहत्तर रुपये इसका टारगेट सेट किया है। सो गाइस चीज़ें काफ़ी बेटर होती जा रही है। इवन GAIL की बात करें तो अगर बात करें आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ की एक सौ चौंसठ रुपये अभी भी स्टेबल है। इवन अभी भी टारगेट इसका एक सौ चौंसठ रुपये सेट किया हुआ है। सो गाइस काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर बेटर है। इवन जो कि जो ये टारगेट सेट किया आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज़ ने, ये फैब ट्वेंटी सिक्स को ये टारगेट फ्लैश हुआ है। सो गाइस ऑफ कोर्स एक सौ सत्तर एक सौ सत्तर एक सौ पचहत्तर रुपये के आसपास इसका टारगेट सेट करके चल सकते हैं और काफ़ी अच्छी situation है। इवन बात करें एक न्यूज़ जो आई थी ऑफ कोर्स जिसकी वजह से काफ़ी ऊपर जा रही है चीज़ें, GAIL India O N G C surges on rally in global crude oil prices, जो कि ग्लोबली जो क्रूड ऑयल के प्राइस है वो इंक्रीज हो रहे हैं, जिसकी वजह से जो जो अभी जो जो इफेक्ट जो क्रूड ऑयल के जो प्राइस का इफेक्ट है वो डायरेक्टली यहाँ GAIL और ओ एन जी सी के ऊपर डायरेक्टली उसमें नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ऑफ कोर्स share price भी काफ़ी इंक्रीज हो रहे हैं। So oil and gas shares including those of GAIL India Limited, O N G C gained after global oil prices jumped more than U S D one a barrel on Friday, hitting their highest level in almost fourteen months. So guys ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है कि जो क्रूड ऑयल के प्राइस अभी इंक्रीज हो हो रहे हैं जस्ट because of that कि ओ एन जी सी और गेल पर उसका डायरेक्ट इफेक्ट पड़ रहा है। सो गाइज अभी भी ट्राई कर सकते हैं एक सौ सत्तर एक सौ पचहत्तर रुपये के टारगेट को लेके। इवन Buyback का जो ऑफर है वो ऑलरेडी जा चुका है, तो काफ़ी बड़ी जो कि Buyback की अभी चीज़ें हुई थी, जो कि कल ही ये चीज़ जो Buyback का जो ऑफर है वो कल ही क्लोज हुआ है। GAIL share buyback offer और to open on February twenty fifth. All you know to need. According to a statement issued by GAIL, it will buy back shares from all existing shareholders and beneficial owners as on the recorded, which is January twenty-eighth, and this will be done on a proportionate basis. So guys, of course जो कि जितना परसेंट अभी Buyback करेगा उसके अकॉर्डिंग ही Buyback, जो कि सपोज अगर uh, कम कंपनी Buyback करती है कि अपना पच्चीस परसेंट वो Buyback करती है, तो आप अगर आपके पास सौ शेयर हैं तो पच्चीस परसेंट पच्चीस शेयर ही आप Buyback के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वो आप जो भी ये सबके लिए एक ही बाय डिफ़ॉल्ट यही सब होता है Buyback में। और आपको डायरेक्ट Buyback के लिए आपको डीमैट अकाउंट जिस भी कंपनी में है वहाँ पर उनके साथ कांटेक्ट करना पड़ता है। सो गाइज तभी आप Buyback के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनके थ्रू ही अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज ऑफ कोर्स चीज़ें यहाँ पर काफ़ी बेटर थी। इवन Dividend अनाउंस किया था, Dividend दिया था और काफ़ी अच्छा खासा इवन और बात करें Buyback की, Buyback भी हुआ था। So according to a statement issued by GAIL, it will be buyback by share Buyback shares uh, from all existing shareholders, beneficials uh, owners as on recorded, which is January twenty-eighth, and this will be done on a proportionate basis. The buyback will be done through the tender offer process at a price of rupees one fifty per equity share for an aggregate consideration no, not exceeding one thousand forty-six point three five C R. The share buyback will be will close on March tenth, जो कि March tenth को ये क्लोज हो गया। The fund for the buyback will be met out by the company through internally generated cash resources. The buyback offer size represent two point five percent and two point two six percent of the aggregated of the fully paid up equity shares capital and free reserves as per the audited standalone and consolidated financial statements of the company represented respectively for the financial year uh, ended March thirty-first twenty twenty. So guys, uh, uh, the oil minister had put on hold a plan to uh, bifurcate GAIL India Limited. GAIL has massive plan to double its uh, pipeline network to thirty-four thousand kilometer, and the plan would be Would have uh, hampered the company ability uh, to borrow funds to fund its uh, infrastructural uh, needs. So guys, चीज़ें of course काफ़ी better होती जा रही है। इवन क्रूड ऑयल का इफेक्ट तो ऑफ कोर्स जो GAIL के ऊपर अभी है ही, नो डाउट काफ़ी इफेक्ट अभी GAIL के ऊपर हो। तो गाइज अभी GAIL काफ़ी बेटर situation में है, जो कि Buyback भी किया था प्लस Dividend भी दिया था। Dividend भी ऑफ कोर्स जो कि अभी तक हर किसी को मिल गया होगा। मैंने एक वीडियो के थ्रू आप तक पहुंचाया, ये चीज़ें बताई थी कि इतना Dividend दे रहा है और जो इसका जो Buyback का जो ऑफ कोर्स जो जो प्राइस था वो डेढ़ सौ रुपये पर शेयर था, जो कि जो कि एक लिमिट ऑफ जो कि कंसिडरेशन जो दिया गया था ऑफ कोर्स वो one thousand forty six point three five C R था। सो गाइस ये सारी चीज़ें ऑफ कोर्स क्लोज हो चुकी हैं। इवन काफ़ी अच्छी चीज़ें अभी एट प्रेजेंट GAIL में देखने को मिल रही हैं। और गाइस ट्राई कर सकते हैं एक सौ सत्तर एक सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का टारगेट सेट करके अभी भी। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.